नमस्कार भैया बहनों, आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर ऑनलाइन क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन। देखो भैया, पिछले हमने वीडियो क्रमांक में उपभोक्तावाद संस्कृति के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे पाठ क्रमांक बारह, माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा रचित कविता कैदी और कोकिल। उससे पहले हम माखनलाल चतुर्वेदी जी का जीवन परिचय पढ़ते हैं। माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म मध्य प्रदेश के होशंगाबाद ज़िले में बाबई गाँव में सन अठारह सौ नवासी में हुआ। मध्य प्रदेश राज्य में माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म हुआ। मात्र 16 वर्ष की अवस्था में वे शिक्षक बने। जब 16 वर्ष के थे तो उसमें शिक्षक बन गए थे। बाद में अध्यापन कार्य छोड़कर उन्होंने प्रभा पत्रिका का संपादन शुरू किया। प्रभा पत्रिका में वे लग गए। शिक्षक की नौकरी से त्याग पत्र देकर वे देशभक्त कवि एवं प्रखर तेज पत्रकार थे। उन्होंने कर्मवीर और प्रताप का भी संपादन किया। ये भी पत्रिकाएँ उन्नीस सौ अड़सठ में उनका देहांत हो गया, मृत्यु हो गई। हिम किरीटनी, साहित्य देवता, हिम तरंगिनी, वेणुलो गुंजे धरा उनकी प्रमुख रचनाएँ हैं, कृतियाँ हैं, जिसका अर्थ होता है रचनाएँ। उन्हें पद्म भूषण एवं साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया है। माखनलाल चतुर्वेदी की रचनाएँ राष्ट्रीय भावना से युक्त है। जितने भी जो कविताएँ हैं राष्ट्रीय भावना के इर्द गिर्द घूमती है। उनमें स्वतंत्रता की चेतना के साथ देश के लिए त्याग और बलिदान की भावना मिलती है। उन कविता में इस प्रकार की हमारे को सीख मिलेगी, देश के लिए त्याग करना और हमारा बलिदान देना किसी भी क्षेत्र में हो। इसलिए उन्हें एक भारतीय आत्मा कहा जाता है। उन्हें भारतीय आत्मा की भी श्रेणी दी गई है। यह महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है, भारतीय आत्मा कौन से कवि को कहा गया है या कहा जाता है। इस उपनाम से उन्होंने कविताएँ भी लिखी है। भारतीय आत्मा नीचे लेखक के रूप में, कवि के रूप में भी इनका नाम आता है। वे एक कवि कार्यकर्ता थे। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान कई बार जेल भी गए।
उस समय अंग्रेज़ों का शासन था तो अंग्रेज़ों की जेल में भी रहे। उन्होंने भक्ति, प्रेम और प्रकृति संबंधी कविताएँ भी लिखी है। भक्ति के बारे में और प्रकृति सौंदर्य के बारे में कविताएँ भी लिखी है। चतुर्वेदी जी कविता में शिल्प की तुलना में भाव को अधिक महत्व देते हैं, अर्थात उनके कविता में भाव अधिक देखने को मिलेंगे, कला की बजाय भाव देखने को मिलेंगे। उन्होंने परंपरागत छंदबद्धता रचना के अनुकूल शब्दों का भी प्रयोग किया है। शब्द शैली है कविता में, उनमें सन छंदों का भी विशेष क्रमबद्धता के अनुसार उनका प्रयोग भी किया है। अब ये जो कविता है, इसका जो कविता के बारे में जो रचनाएँ हैं, कविता का जो मूल पाठ है, पीछे क्या लिखा हुआ इस पाठ में, देने का क्या उद्देश्य है, हम पढ़ेंगे। ब्रितानी ब्रिटिश उपनिवेशवाद के शोषण तंत्र का बारीक विश्लेषण करती है। उस समय ब्रिटिश अंग्रेजों का शासन था तो पूर्ण रूप से उनका आतंक छाया हुआ था। उस जमाने में इन्होंने इस कविता का निर्माण किया। कैदी और कोकिल, कैदी और इस पाठ का नाम ही कैदी और कोकिला है। कैदी का अर्थ हम सबको ध्यान में ही होगा, जो किसी भी प्रकार का गुनाह करके, चोरी डकैत करके जेल में जाता है, कैदी, उसको कैदी कहा गया है। कोकिला शब्द का अर्थ होता है कोयल। कविता कैदी और कोकिला कविता बहुत ही लोकप्रिय रही है, प्रत्येक जन जनता की अपनी प्रिय कविता रही है। यह कविता भारतीय स्वाधीनता सेनानियों के साथ, भारतीय जो सेनानी थे अपने स्वतंत्रता के आंदोलन में जिन क्रांतिकारियों ने भाग लिया, उनके बारे में, उनकी यातना के बारे में बताया गया है कि साथ जेल में जो दुर्व्यवहार होता है वहाँ पर, जो अपने देश के लिए, धर्म के लिए जेल में गए, उनके वहाँ उस कैदी के रूप में वहाँ उनके साथ जो दुर्व्यवहार होता है उनके बारे में दिया है इस कविता को। और यातनाओं का मार्मिक साक्ष्य प्रस्तुत करती, किस प्रकार की यातनाएँ दी गई है उनके प्रमाण प्रस्तुत करती है। कवि जेल में एकाकी और उदास है, बहुत चिंता सताई जा रही है भारत देश की। कोकिल से अपने मन का दुख, असंतोष और ब्रितानी शासन के प्रति अपने आक्रोश को व्यक्त करते हुए, ब्रिटिश शासन के प्रति, अंग्रेज शासन के प्रति उनका काफ़ी आक्रोश है, वो इस कविता के माध्यम से व्यक्त किया है, प्रकट किया है। वह कहता है कि यह समय मधुर गीत गाने का नहीं, अर्थात एक पक्षी को भी कोयल के कोयल को शिक्षा देना चाहते हैं कि इतनी आत्मा उनकी पीड़ित है कि आप भी मधुर गीत गाने का नहीं बल्कि मुक्ति की, मुक्ति नहीं स्वतंत्र के गीत गाने का है। कवि को लगता है कि कोयल भी पूरे देश को एक कारागार के रूप में देखने लगी है, इसलिए अर्धरात्रि में उसकी कोयल की चीख उठी है।
इसका जो पाठ का मूल उद्देश्य है, इसमें माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा रचित ये कैदी और कोकिल जो है, ये भारतीय स्वाधीनता सेनानियों के साथ जेल में किए गए दुर्व्यवहार और यातनाओं का मार्मिक साक्ष्य प्रस्तुत करती है। जेल के एकाकी एवं उदासी भरे, जेल में एकाकी का और उदासी भरा जो वहाँ का जीवन होता है, रात्रि में जब कोयल अपने मन का दुख एवं असंतोष व्यक्त कर स्वाधीनता सेनानियों की मुक्ति का गीत सुनाती है, कोयल भी व्यक्त करती है, असंतोष व्यक्त कर रही है और स्वाधीनता सेनानियों की मुक्ति का गीत सुनाती है, तो लोगों में अंग्रेजों की अधीनता से मुक्त होने की भावना प्रबल बन जाती है, मजबूत बन जाती है। ऐसे में कवि कोयल को लक्ष्य मानकर अपनी भावना का प्रकाशन इस कविता के माध्यम से किया है। कविता पढ़ेंगे। क्या गाती हो, क्यों रह रह जाती हो, कोकिल बोलो तो। क्या लाती हो, संदेशा किसका है, कोकिल बोलो तो। इसमें रह रह का, रह रह जाती का चुप हो जाती है, शब्दार्थ रह रह जाती है, चुप हो जाती है। स्वाधीनता आंदोलन में सक्रिय भाग लेने से कवि को कारागार में जाना पड़ा, जेल में जाना पड़ा, कारागार नहीं जेल में जाना पड़ा। तब एक रात उसे वहां पर कोयल की कूक सुनाई पड़ती है। जब वो उस समय कोयल के माध्यम से अपनी वेदना प्रकट करते हैं माखनलाल चतुर्वेदी, उस समय जेल में होते हैं, अंग्रेजों का राजपाट होता है। वह कहता है कि तुम रात में ही क्यों गाती हो, तुम रात में ही क्यों गाती हो, तुम फिर रह रह अर्थात कुछ क्षणों के बाद चुप क्यों हो जाती हो, एक बार गाती हो एक बार चुप हो जाती हो, यह किस प्रकार का आपका तरीका है, चुप क्यों रह रह जाती हो। हे कोयल बोलो, तुम क्रांतिकारी देशभक्तों को किसका संदेश लाती हो, संदेशा किसका है। कोयल बोलो तो, स्वाधीनता संग्राम के कैदियों को तुम क्या संदेश देती हो। हे कोयल, तुम अपनी ठीक प्रकार से स्पष्टता से बोलो, आखिर अपनी आप क्या कहना चाहती हो। स्वाधीनता के संग्राम में कैदियों को तुम क्या संदेश देती हो, हे कोयल तुम स्पष्टता बोलो। इस प्रकार का ये पहला पद है कैदी कोकिल का। उन्होंने एक प्रकार से कोयल को माध्यम बनाकर अपनी भावना को व्यक्त किया है। उस समय वह जेल के अंदर बंद बंद होता है।
माखनलाल चतुर्वेदी जी कारागृह में ही इस प्रकार कोयल के माध्यम से हमको संदेश दिया है। इसके प्रश्नोत्तर हैं, आपको दो प्रश्न अपनी अभ्यास पुस्तिका में करने हैं, ठीक प्रकार से जमा जमा कर। प्रश्न क्रमांक एक, कवि माखनलाल चतुर्वेदी का जीवन परिचय लिखिए, ये तो उसमें आया हुआ है, देख लेना। कैदी और कोकिला कविता किसकी ओर संकेत करती है, इसका उत्तर भी आपको अपनी कॉपी में लिखना। किस प्रकार इस कविता देने के पीछे उद्देश्य क्या है, कवि की मुख्य रूप से भावना क्या है, आगे पद आपको आगामी वीडियो में बताएंगे। धन्यवाद।